दोस्तों, यह रेल इंजन इसलिए खास नहीं है कि यह दुनिया का सबसे शक्तिशाली इंजन है और अब भारत की पटरियों पर फर्राटा भर रहा है। इसलिए भी खास नहीं कि इसे देश के लिए देश के भीतर ही बनाया गया है। शायद इसलिए भी नहीं कि इसका रंगरूप और डिजाइन अन्य रेल इंजनों से अलग है। इसकी स्पीड तो लाजवाब है, लेकिन शायद यह भी वो खासियत नहीं जिसने इस इंजन को देशवासियों के सरआंखों पर चढ़ा रखा है। फिर इस रेल इंजन में ऐसा क्या खास है कि इसे बच्चा बच्चा पहचानने लगा है। जिस स्टेशन से गुजरता है, लोगों की आंखें उधर मुड़ जाती हैं। व्लॉगर्स और यूट्यूबर्स का पसंदीदा शॉट तो बन ही गया है। हर जगह इसकी ताकत व स्पीड के कसीदे पढ़े जा रहे हैं। तो आइए आज हम आपको बताते हैं इस locomotive के पीछे की कहानी जिसने इसे देश की शान बना दी है और इससे उम्मीदें इस कदर बढ़ गई हैं कि भारत को 5 बिलियन डॉलर इकोनॉमी बनाने के सपने में इसकी भूमिका भी तलाशी जा रही है। जैसा कि आप जानते हैं कि इस अनूठे locomotive का नाम है wag12b. यहाँ W का मतलब wide gauge, A for alternative current और G का मतलब है गुड्स फ्रेट यानी माल ढुलाई। और हाँ, इस 12 यानी 12 का मतलब भी समझते चलें। इसका मतलब है 12,000 आर्स पावर यानी करीब 9 मेगावाट की ऊर्जा, जो इसे 6000 टन लोड के साथ भी 120 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से भागने की ताकत देता है। 120 किलोमीटर प्रति घंटा। आप सोच रहे होंगे कि इसमें कौन सी बड़ी बात है। यहाँ तो तेजस और वंदे भारत जैसी ट्रेनें 150 से ऊपर की स्पीड से भाग रही हैं और जल्द ही पटरियों पर उड़ान भरने वाली बुलेट ट्रेन भी आ रही है। तो दोस्तों, बस यहीं छिपा है wag12b को हीरो बनाने वाला कैरेक्टर। असल में मालगाड़ी के 120 किलोमीटर प्रति घंटे का मतलब वंदे भारत और तेजस वाली जनरेशन नहीं समझ पाएगी। इसे समझने के लिए हम एक पल के लिए आंकड़ों पर नजर मारते हैं कि भारत में मालगाड़ियों की औसत स्पीड अब तक क्या रही है। तो दोस्तों, आपको जानकर हैरानी होगी कि देश की आज़ादी के बाद और अगले 70 साल तक भारत में मालगाड़ियों की औसत स्पीड 20 से 25 किलोमीटर प्रति घंटा ही रही है। जी हाँ, जिस स्पीड से आप साइकिल चलाकर स्कूल जाते थे, औसतन उसी स्पीड से इस देश में माल ढुलाई हुआ करती थी। साल 2021 तक मालगाड़ियों की औसत स्पीड बढ़कर 43.2 किलोमीटर प्रति घंटा हो गई और इस बढ़ोतरी में सरकार की ओर से माल ढुलाई के क्षेत्र में लागू किए जा रहे सुधारों, खासकर Dedicated Freight Corridor का अहम रोल रहा है।
यानी ऐसी रेल लाइन जिस पर सिर्फ मालगाड़ियां चलेंगी। अभी तो ये डेडिकेटेड कॉरिडोर शुरुआती चरण में हैं, लेकिन इन पर दौड़ने के लिए तूफानी इंजन भी चाहिए थे। इसके लिए साल 2018 में सरकार ने मेक इन India प्रोजेक्ट के तहत फ्रांस की कंपनी Alstom के साथ करीब चालीस हजार करोड़ रुपए का एक सौदा किया। इसके तहत Alstom और भारतीय रेल का एक जॉइंट वेंचर बनाया गया। इस वेंचर को एक ऐसा रेल इंजन बनाना था जो मजबूती और स्पीड में अब तक के सारे कीर्तिमान ध्वस्त करता हो और साथ ही आधुनिक तकनीक और जरूरतों से लैस हो, जिसे डेडिकेटेड कॉरिडोर पर उतार दें तो चंद घंटों के भीतर ही मुंबई पोर्ट का लदा माल दिल्ली के बाजारों और फैक्ट्रियों में गिरा दे। इसे बनाने की जगह चुनी गई बिहार के मधेपुरा स्थित इलेक्ट्रिक locomotive फैक्ट्री, जहां फ्रांसीसी तकनीक और देसी कौशल के मेल से 10 साल के भीतर 800 wag12 इंजन बनने थे। कॉन्ट्रैक्ट के मुताबिक साल 2020 से हर साल 100 इंजन बनने थे और 2028 तक सभी 800 इंजनों की सप्लाई होनी थी। काम युद्ध स्तर पर हुआ, जिसका नतीजा यह है कि साल 2023 आते आते 300 इंजन पटरियों पर दौड़ने लगे हैं। तो कहानी यहाँ खत्म नहीं होती है। इस इंजन के पटरियों पर उतरते ही भारत दुनिया के उन छह सबसे शक्तिशाली देशों जैसे अमेरिका, जर्मनी, फ्रांस, रूस और चीन की फहरिस्त में शामिल हो गया है, जहां इस क्षमता के इंजन बनते हैं। अब आगे के इंजनों का निर्माण भी देश के भीतर हो सकेगा, जिससे इंपोर्ट पर खर्च होने वाला करोड़ों डॉलर बचेगा। खैर, हम बात कर रहे थे wag12b की। तो आपको बता दें कि इन इंजनों का पटरियों पर दौड़ना तो रिहर्सल मात्र है। इनका असली इम्तहान तो होना है Dedicated Freight Corridor पर। करीब 3,360 किलोमीटर लंबे ईस्टर्न और वेस्टर्न फ्रेट कॉरिडोर असल में गुजरात से कोलकाता तक और पंजाब से मुंबई तक ऐसी लाइनों का जाल है जिन पर सिर्फ माल गाड़ियां दौड़ेंगी, जिनके लिए स्टॉपेज, क्रॉसिंग और वेटिंग का कोई झंझट नहीं होगा और न ही ये गाड़ियां किसी राजधानी शताब्दी के गुजरने के बाद ग्रीन सिग्नल का मोहताज होंगी। तब पटरियों पर 60 बोगी वाली पारंपरिक माल गाड़ियां नहीं, बल्कि एक दो किलोमीटर लंबे अत्याधुनिक कंटेनर वाले डबल डेकर दौड़ेंगे। एक रिपोर्ट के मुताबिक आज भारत में रेलवे के जरिए करीब 1500 मिलियन टन माल ढुलाई होती है, जो 2028 तक बढ़कर 30,000 मिलियन टन हो जाएगा और यह आंकड़ा अगले कुछ सालों में ही कई गुना बढ़ जाएगा। यह सब कुछ संभव होगा wag12b जैसे लोकोमोटिव्स की बदौलत, जो ताकत और स्पीड के अलावा उन तमाम अत्याधुनिक सहूलियतों और संभावनाओं से लैस हैं जिसकी आधुनिक भारत को जरूरत होगी।